हेलो एवरीवन, मैं पूजा और दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका stress free gardening पे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपने गार्डन से 18 ऐसे पौधे जिनको आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं या कुछ नया ढूंढ रहे हैं तो आपके ये वीडियो ज़रूर काम आएगी। जितने भी पौधे बताऊँगी दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं है आप नए ही लाएँ। अगर इनमें से किसी की कटिंग भी आपको मिलती है तो कटिंग भी आप आसानी से लगा सकते हैं। सारे पौधे आपको पास से दिखाऊँगी, नई नई ग्रोथ भी आपको सभी में नज़र आएगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके और मेरी ये थोड़ी सी मेहनत आपके ज़्यादा काम आ सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले शुरू करते हैं एग्लोनीमा प्लांट से और इसमें काफ़ी वैरायटी आती हैं, जैसे कि ये वाली देख रहे हैं, ये है वाइट एग्लोनीमा और इसकी जो देख रहे हैं इसका कलर कितना अच्छा है। इसके अलावा दोस्तों ये पिंक एग्लोनीमा और पिंक में भी बहुत सारी वैरायटी आती हैं, लीफ साइज़ भी डिफरेंट होता है उनमें। इस सीज़न में इनमें नई नई पत्तियाँ इस तरीके से निकलती रहती हैं, नई नई ग्रोथ नीचे से आती रहती है। तो बारिश का सीज़न इस प्लांट के लिए सबसे अच्छा होता है। जैसे कि ये ग्रीन वाला एग्लोनीमा है, इसे चाइनीज़ एवरग्रीन भी बुलाया जाता है। तो एग्लोनीमा फैमिली का कोई भी प्लांट आप ऐड करना चाहें तो बारिशों का मौसम इन प्लांट्स के लिए सबसे अच्छा है। एग्लोनीमा के बाद नंबर दो पर दोस्तों ये है ड्रेसिना फैमिली के प्लांट सॉन्ग ऑफ इंडिया और ये वाला कॉर्डिलाइन टी प्लांट भी बुलाया जाता है, या जैसे कि ये वाला प्लांट है, बहुत देखा होगा आपने, या फिर ये ग्रीन कलर का जो है ये कॉर्न प्लांट है। ये सारे ही ड्रेसिना फैमिली के प्लांट है, ड्रेसिना कहिए, कॉर्डिलाइन कहिए, इनमें से कोई भी प्लांट आप ऐड करना चाहते हैं ड्रेसिना फैमिली का तो वो ऐड कीजिए। इनकी कटिंग लगाना चाहते हैं तो कटिंग भी बहुत अच्छे से ग्रो करती हैं। ड्रेसिना के बाद नंबर तीन पर दोस्तों मनी प्लांट, और मनी प्लांट की डिफरेंट वैरायटी अगर आप ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि ये एंजॉय पोथोज है, या फिर आप कहिए कि कोई ऐसी वैरायटी जो आपके पास नहीं है, वो इस सीज़न में मनी प्लांट की सारी वैरायटी आप ऐड कर सकते हैं। जैसे ये बिग लीफ वाला है, बड़ी पत्तियों वाला, ये मैंने कटिंग से लगाया है। इस सीज़न में ये बहुत अच्छे से चलते हैं। मनी प्लांट की कोई भी वैरायटी अगर आप ऐड करेंगे तो हंड्रेड परसेंट उसके रिज़ल्ट जो हैं बहुत अच्छे रहेंगे। जैसे कि ये नियॉन है, और कोई भी आप लगाएं मनी प्लांट की कोई भी वैरायटी, बहुत वैरायटी आती है। मार्बल है, नियॉन है, बिग लीफ वाली है, ग्रीन वाली है, कोई भी आप ऐड करेंगे इस सीज़न में सारी ही बहुत अच्छे और बहुत ही फास्ट तरीके से ग्रो होती हैं। आपको कटिंग मिलती है तो कटिंग भी लगा सकते हैं।
मनी
प्लांट के बाद दोस्तों ये है फिटूनिया नंबर चार पर। तो फिटूनिया को भी आप रेनी सीज़न में ऐड कर सकते हैं क्योंकि इस प्लांट को मॉइस्चर बहुत पसंद होता है। जैसे कि ये दो प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है रेड वेन्स में और ये है वाइट वेन्स में, यानी इनमें कलर जो है थोड़ा डिफरेंट है। ये बड़ी पत्तियों वाला फिटूनिया है, इसके अलावा ये छोटी पत्तियों वाला फिटूनिया है। तो कोई भी आप ऐड करें इस सीज़न में काफ़ी अच्छे से चलेंगे। छोटी पत्तियों वाला फिटूनिया मॉइस्चर बहुत ज़्यादा माँगता है, गर्मियों में आप इसको एक टेरेरियम में बंद करके रख सकते हैं। फिटूनिया के बाद दोस्तों ये है फाइकस और ये फाइकस स्टार है। फाइकस की कोई भी वैरायटी आप इस सीज़न में ज़रूर ऐड कीजिए। थोड़ा स्लो ग्रोइंग प्लांट होता है लेकिन इस सीज़न में बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। बहुत सी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी इसकी आती हैं, तो कोई भी आप ऐड करना चाहते हैं तो ये सीज़न इस प्लांट के लिए सबसे बेस्ट रहेगा। फाइकस के बाद दोस्तों नंबर छः पर है जनाइडू और जनाइडू की ये नियॉन वाली वैरायटी है जिसमें थोड़ी पत्तियाँ गोल्डन कलर में आती हैं और नई ग्रोथ इसमें आपको दिख रही होगी। तो जनाइडू आप इस सीज़न में ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास प्लांट है तो डिवाइड भी करना चाहते हैं तो ये तो भी ये सीज़न बेस्ट है। ये ग्रीन वाली वैरायटी है, ये छोटे पॉट में लगा है, इसमें भी नई नई ग्रोथ आ रही है, तो ये भी जल्दी ग्रोथ अब फटाफट से पकड़ लेगा। जल्दी ही मुझे इसकी रिपॉटिंग करनी होगी, तो ये प्लांट भी बेस्ट है।
जनाइडू के बाद
दोस्तों ये है एरोकेरिया या कहिए क्रिसमस ट्री नंबर सात पर, और ये भी आप इस सीज़न में ऐड कर सकते हैं। हाँ, इसकी कटिंग नहीं लगा सकते, लेकिन ये प्लांट आप छोटा सा ले आइए, आपको सस्ता मिलेगा और इस सीज़न में ये बहुत तेज़ी से ग्रो करेगा, जिसके कारण ये बहुत जल्दी आपके गार्डन में अच्छी जगह बना लेगा। नंबर आठ पर दोस्तों सिंगोनियम। अगर सिंगोनियम की कोई कटिंग आपको मिलती है तो द बेस्ट है, नहीं तो आप कोई नई टाइप का प्लांट ऐड करना चाहते हैं तो ये सीज़न बेस्ट है। कोई भी वैरायटी आपके पास ऐसी है जो आपको पसंद है, ऐड करना चाहते हैं, नहीं है तो उसको आप इस सीज़न में ऐड करिए या कटिंग से लगाइए। बहुत फास्ट ये प्लांट इस सीज़न में ग्रो करेगा। तो सिंगोनियम है नंबर आठ। नंबर नौ पर है दोस्तों कैलेथिया, और ये कैलेथिया की डॉटी वाला प्लांट है, कैलेथिया डॉटी। इसकी बहुत सारी वैरायटी आती हैं, ये देखिए कितनी खूबसूरत है। इसके अलावा इसमें ग्रीन में भी आती हैं, थोड़ी बड़ी पत्तियों में भी आती है, बहुत सारी वैरायटी इस प्लांट की आती हैं। कोई भी आप ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। साथ में अगर किसी प्लांट को डिवाइड करना चाहते हैं, आपके पास मदर प्लांट है उसमें बेबी प्लांट अलग करना चाहते हैं तो वो भी इस सीज़न में कर सकते हैं। कैलेथिया के बाद दोस्तों ये है पाम, और पाम की कोई भी डिफरेंट वैरायटी अगर आप ऐड करना चाहते हैं या पाम को डिवाइड करना चाहते हैं तो ये सीज़न बेस्ट है। यानी आपका पाम बहुत पुराना हो गया है, आप उसको अलग करना चाहते हैं, दो प्लांट बनाना चाहते हैं तो ये सीज़न बेस्ट रहता है। इसके अलावा डिफरेंट वैरायटी अगर ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि ये पोनी टेल पाम है या कोई और वैरायटी आपको आसपास मिलती है तो आप इस सीज़न में ज़रूर ऐड कर सकते हैं। तो इनकी कटिंग तो नहीं लगती है, इनको डिवाइड किया जा सकता है। इसके अलावा जैसे कि चाइना पाम है, ये चाइना पाम है, इसकी छोटी वैरायटी आती है, ये बड़ी वाली वैरायटी है। इस सीज़न में इनमें नई नई ग्रोथ निकल कर आती है। इसके अलावा ये फ़िश टेल पाम है। तो कोई भी पाम अगर आप ऐड करना चाहते हैं, बेस्ट सीज़न है ये डिवाइड करने का भी और नया प्लांट ऐड करने का भी।
नंबर ग्यारह पर है दोस्तों एलोकेशिया। ये एलोकेशिया बुद्धा पाम है और इसके अलावा एलोकेशिया में बहुत सारी वैरायटी आती हैं, सारी ही वैरायटी अच्छा ग्रो करती हैं। ये वाली वैरायटी जो है गर्मियों में थोड़ा डल हो जाती है और अब इसमें नई नई ग्रोथ आ रही है। ऐसे ही ये एलिफेंट ईयर है, एलोकेशिया एलिफेंट ईयर। इसकी बड़ी बड़ी काफ़ी पत्तियाँ होती हैं, तो ये भी आप ऐड कर सकते हैं अगर बहुत खुला स्पेस है कहीं आपके पास तो। इसके अलावा इसमें और भी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी आती हैं छोटी। एलोकेशिया के बाद दोस्तों ये है नंबर बारह पर इरेंथमम और ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। डिफरेंट डिफरेंट कलर इसमें आते हैं, जैसे ये दो कलर का मेरे पास है, नई पत्तियाँ अलग कलर की आती हैं, नीचे की पत्तियों में वेरीगेशन होती है, बैक साइड से ये बहुत ही ज़्यादा बरगंडी सा इनका शेड होता है। इसके अलावा इसमें डीप कलर भी काफ़ी आते हैं और इसमें रेड कलर भी आता है, तो कोई भी कलर आप ऐड कर सकते हैं इस सीज़न में कटिंग। नंबर तेरह पर दोस्तों फर्न्स, और फर्न्स में भी बहुत सारी वैरायटी आती हैं, जैसे कि ये फॉक्स टेल फर्न है और बहुत सी वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी। ये स्वॉर्ड फर्न है, तो कोई भी वैरायटी आप चाहें तो इस सीज़न में ऐड कर सकते हैं। प्लांट कोई आपके पास है उसको डिवाइड करना चाहते हैं तो वो भी इस सीज़न में कर सकते हैं। जैसे कि ये एस्पेरेगस फर्न है, ये ग्रास फर्न होती है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। फर्न की कोई भी वैरायटी इस सीज़न में बहुत तेज़ी से ग्रो करती है, बहुत जल्दी जो पॉट है वो फुल हो जाता है। डिवाइड करने का भी ये सीज़न इस प्लांट के लिए सबसे बेस्ट रहता है। नंबर चौदह पर है दोस्तों फिलोडेंड्रोन की वैरायटी, और इसमें इतनी सारी वैरायटी आती हैं जिनमें कलर के साथ साथ पत्तियों का साइज़ और उनका जो शेप है वो भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। जैसे कि ये वाला रूबी वाला है, इसके अलावा फिलोडेंड्रोन सेलम आता है, आपने देखा होगा मेरे काफ़ी वीडियोज़ में ये वाला, इसमें भी नई नई ग्रोथ आ रही है। ये देखिए इस सीज़न में फिलोडेंड्रोन की कोई भी वैरायटी आप ऐड करें बहुत तेज़ी से ग्रो करती है। सारे ही आप मेरे प्लांट्स में देखेंगे नई नई ग्रोथ आपको नज़र आएगी। जैसे कि ये नियॉन वाली वैरायटी है जो मनी प्लांट जैसी लगती है, तो इसमें पाँच से सात वैरायटी मेरे पास हैं। इसके अलावा कोई और वैरायटी अगर आप ऐड करना चाहते हैं या इनमें से कोई वैरायटी ऐड करना चाहते हैं तो ये सीज़न फिलोडेंड्रोन वैरायटी ऐड करने के लिए, और ये सारे ही प्लांट कटिंग से भी लग जाते हैं जो मैंने आपको दिखाए हैं, तो ये आप कटिंग से भी लगा सकते हैं। कोई भी आप ऐड करना चाहें नया लाकर या कटिंग से, तो ये सीज़न इन प्लांट्स के लिए बेस्ट रहेगा और बहुत जल्दी ग्रोथ भी करेगा। फिलोडेंड्रोन के बाद दोस्तों शेफलेरा नंबर पंद्रह पर, और ये वेरीगेटेड वाली वैरायटी है। ये पत्तियाँ मेरे प्लांट की ख़राब हो गई थी बहुत तेज़ धूप मिलने के कारण। अब नई नई ग्रोथ सारे ही प्लांट्स में मेरे आने लगी है। शेफलेरा के सारे ही प्लांट बिल्कुल हरे भरे हो गए हैं। गर्मियों में भी ये प्लांट वैसे बहुत अच्छा चलता रहता है अगर पानी इसको हम देते रहते हैं।
पर ये सीज़न इस प्लांट के लिए बहुत अच्छा रहता है। कटिंग आपको मिलती है तो कटिंग भी आप इसकी लगा सकते हैं। कोई प्लांट टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, प्रूनिंग करना चाहते हैं तो प्रूनिंग भी इस सीज़न में इसकी कर सकते हैं। कोई शेप मेंटेन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो ये सीज़न शफलेरा के लिए भी बेस्ट है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। शफलेरा के बाद दोस्तों नंबर 16 पर ये रेड रॉबिन कहिए, क्रिस्टीनिया कहिए, फॉल्स सिनेमन कहिए, काफ़ी नाम से इस प्लांट को जाना जाता है। तो ये प्लांट भी इस सीज़न के लिए, इस सीज़न में आप ऐड कर सकते हैं। इसमें जो नई ग्रोथ आती है वो रेड कलर की आती है, छोटे छोटे जैसे फ्लावर निकल कर आ रहे हों कुछ ऐसा लगता है। कटिंग भी इस प्लांट की आप लगा सकते हैं। वैसे ये गर्मियों में मिलता है लेकिन इस सीज़न में भी आपको ज़रूर ये नर्सरी पर मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों नंबर सत्रह पर है बॉक्स वुड, ये भी आप ऐड कर सकते हैं। छोटी छोटी गुद्देदार सी इसकी पत्तियां होती हैं, गुद्देदार नहीं लेकिन छोटी छोटी मोटी मोटी सी कुछ पत्तियां होती हैं इसकी। बॉन्जाई भी इसका बहुत अच्छा बनता है, तो ये प्लांट भी आप ज़रूर ऐड कीजिएगा। नई नई ग्रोथ इस सीज़न में इसकी फटाफट से निकल कर आती है। इस इसके बाद दोस्तों नंबर 18 पर है सुख शांति का प्लांट, और ये कटिंग से अगर आपको मिल जाता है या हेज बनाना चाहते हैं तो ये प्लांट बेस्ट है। गर्मियों में इसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं, तो ये भी आप इस सीज़न में मैं कहूँगी कि कटिंग लगाइए, बहुत जल्दी इसकी कटिंग ग्रो होती है। इसके अलावा दोस्तों आप रियो का प्लांट भी ऐड कर सकते हैं, ये भी बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। कटिंग मिल जाए तो द बेस्ट है, क्योंकि कटिंग इसकी बहुत आसानी से चलती है और बहुत ही तेज़ी से ये प्लांट ग्रो करता है। हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं, छोटे पॉट में लगा सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ ये वीडियो ज़रूर आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हाँ तो लाइक कीजिएगा और आप ही के जैसे आपके दोस्त हैं या फैमिली मेम्बर हैं जो Gardening करना पसंद करते हैं उनके साथ शेयर भी कर सकते हैं। इनमें से कौन सा पौधा आप लगाने की सोच रहे हैं या ऐड करना चाहेंगे, वीडियो देखने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।